So yes, hello everyone, मैं जीत कुमार सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। सो, आज हम डिस्कस करेंगे एक topic that is exclusive economic zone. Exclusive economic zone के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। आई होप आपने ज्योग्राफी में Exclusive Economic Zone के बारे में सुना भी होगा, अच्छे से पढ़ा भी होगा, सब चीजें देखी भी होंगी। और प्रीलिम्स में 2022 में UPSC में इससे क्वेश्चन भी आया है, उसको at the end of video हम डिस्कस भी करेंगे कि क्वेश्चन क्या पूछा गया है और कैसे उसको हैंडल करना था। एक बार अगर ये सारे कॉन्सेप्ट आप सीख गए तो फिर आपको वो क्वेश्चन आसानी से आप उस क्वेश्चन का हल कर सकते हैं, उसमें कोई आपको इशू नहीं आने वाला है। ठीक है, सो Exclusive Economic Zone सबसे पहले न्यूज में वैसे कब आया, मतलब लास्ट ईयर जैसे कब आया न्यूज में, तो सिंपल सी बात है, सब कहेंगे कि सर जब यूएसए का एक शिप था, बेसिकली जॉन पोल नाम का एक शिप था, वो एंटर कर गया था हमारे Exclusive Economic Zone में लक्षद्वीप आइलैंड की ओर, तब ये न्यूज में आया था। क्यों? क्योंकि यूएसए ने अभी तक बेसिकली साइन नहीं किया है किसको, यूएन क्लॉज को। अब भैया ये यूएन क्लॉज क्या है, सारी चीजें one by one detail wise सारी की सारी चीजें हम इसमें कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये यूएन क्लॉज है क्या। ठीक है, अब ये यूएन क्लॉज है तो इसकी हिस्ट्री क्या है, क्या हिस्ट्री है भाई, कैसे Exclusive Economic Zone संज्ञान में आया। ठीक है, और यही Exclusive Economic Zone अगर कॉन्सेप्ट है, जैसे भैया यूएन क्लॉज से निकला, तो भैया बेसिकली EEZ होता क्या है, भारत ने कब इसको रेटिफाई किया, ठीक है, कब ये संज्ञान में आया, और डिस्प्यूट्स की बात कर लेंगे, कुछ कुछ डिस्प्यूट्स की बात करेंगे, और प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन है प्रीलिम्स का उसको भी हम इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में। सो बेसिकली डिस्प्यूट्स क्या क्या है, जैसे आपने सुना होगा सरक्रीक विवाद इंडिया और पाकिस्तान के बीच, आपने बेसिकली सुना होगा नाइन डैश लाइन का विवाद, ठीक है, चाइना और वो उसके जो सराउंडिंग साउथ चाइना सी के सराउंडिंग कंट्रीज हैं, तो चाइना क्या करता है कि नाइन डैश लाइन हमारी है, तो वो क्या डिस्प्यूट है उसकी भी हम बात करेंगे। उसके अलावा इंडिया और श्रीलंका, बेसिकली जब अगर 200 नॉटिकल माइल तक होता है, अगर आपका Exclusive Economic Zone, सभी को पता है 200 नॉटिकल माइल तक का होता है। अगर किसी ने मतलब अभी तक पढ़ा भी नहीं है ना Exclusive Economic Zone, तो उस वीडियो में इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाएगा चीजों को कि जिनको आता है उनको तो पता है ही ऑलरेडी, उनका रिवाइज हो जाएगा, और जिनको नहीं आता वो बिल्कुल बेसिक से लेकर और सारी सारी चीजें जान जाएंगे। सो Exclusive Economic Zone 200 नॉटिकल माइल तक का होता है, ठीक है। तो इसमें बेसिकली चाइना का डिमांड क्या है, क्या चक्कर है भाई, सारी की सारी चीजें हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Exclusive Economic Zone। देखिए As a nation, as a nation, जैसे आप मतलब इंडिया के नागरिक हैं, सो उसकी जो फिजिकल बाउंड्री है, जो फिजिकल बाउंड्री है उसको देखना बड़ा ही आसान है। हम कह सकते हैं कि देखिए ये जम्मू कश्मीर है, ये भाई हमारा राजस्थान है, ये गुजरात है, ये मध्य प्रदेश है, ये महाराष्ट्र है। क्यों? क्योंकि उसका डिमार्केशन हो रखा है आपका मैप पे प्रॉपर तरीके से। लेकिन कहीं ना कहीं जब आप देखेंगे कि मैरीटाइम बाउंड्री जो है, मैरीटाइम बाउंड्री इतना इजी कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि मैरीटाइम बाउंड्री को ओवरऑल हम क्या नहीं कर सकते, मैप पे ऐसे ड्रॉ नहीं कर सकते जैसे आपका फिजिकल मैप इस पे ड्रॉ है, ठीक है। सो मैरीटाइम बाउंड्री के लिए एक कॉन्सेप्ट आया आपका, that is UN clause. UN clause के तहत, या इसको कह सकते हैं law of the sea, law of the sea, इसके तहत एक कॉन्सेप्ट आया आपका इनके अंडर Exclusive Economic Zone का, कि भाई समुद्र है तो समुद्र बेसिकली सबका उस पर अधिकार था, पहले सबका अधिकार था, तो इट मीन सिंपल सी बात है कि जिसके पास टेक्नोलॉजी है, जिसके पास जो पावर ज्यादा है, तो बेसिकली वो क्या करता था, उन चीजों को, रिसोर्सेज को वहां से निकालता था। लेकिन यूएन क्लॉज में क्या हुआ कि भैया जो कंट्री है उसके आसपास अगर एरिया है, समुद्र का जो एरिया है, सी का जो एरिया है, तो उसका Exclusive Economic Zone अगर हम डिफाइन कर दें तो बहुत अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि वो कंट्री को रिसोर्सेज की नीड तो होगी ही, तो वो रिसोर्सेज उसको मिल जाएंगे। और फिर उसके बाद इसमें डिमार्केशन हुआ कि देखिए हम इसको ऐसा करते हैं, इसको डिफरेंट पार्ट्स में बांट देते हैं, जैसे टेरिटोरियल वाटर, ठीक है, इंटरनल वाटर, टेरिटोरियल वाटर, आपका कॉन्टिजियस सी, उसके बाद आपका Exclusive Economic Zone, और Exclusive Economic Zone के बाद आपका हाई सी, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें डिस्कस भी करेंगे। सो ओवरऑल अगर देखा जाए आपका कि Exclusive Economic Zone की हिस्ट्री है क्या, पहले तो ये समझिए। देखिए Exclusive Economic Zone कब आया, अब आपको पता लग गया कि यूएन क्लॉज के अंडर आया, ठीक है। और ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो कॉन्सेप्ट है सबसे पहली बार 1973 में आया, 1973 में आया। तो आते आते 1982 तक क्या हुआ कि सब कंट्रीज इस पर राजी हो गए। लेकिन इसमें एक क्लॉज ये था कि जब तक इसको 60 देश क्या नहीं करेंगे, रेटिफाई नहीं करेंगे, तब तक ये संज्ञान में नहीं आएगा। और ये जब तक संज्ञान में नहीं आया, क्यों? क्योंकि एक सौ बेसिकली 60 जो कंट्रीज हैं उसने इसको रेटिफाई नहीं किया था। सो, जो सिक्सटीएथ कंट्री है, जो सिक्सटीएथ कंट्री है वो थी आपकी गुयाना, और 1995 में जो है ये पूरे तरीके से जो यूएन क्लॉज की ये EEZ वाली, अ, जो कॉन्सेप्ट है वो पूरे तरीके से लागू हो गई थी। क्यों? क्योंकि नाइनटी, सॉरी, इफेक्टिव हुई थी 1994 में, क्योंकि 1993 में जो सिक्सटीएथ था दैट इज आपका गुएना, उसने क्या करा, इसे रेटिफाई कर दिया। गुएना ने इसे रेटिफाई कर दिया, तो सिक्सटीएथ कंट्री जो था वो आपका गुएना बना और इन्होंने इसको रेटिफाई कर दिया तो उस दिन से ये लागू हो गई। तो उसमें एक ये था कि भाई 60 कंट्री एटलीस्ट इसको कन्वेंशन को या इसको साइन करनी चाहिए, देन उसके बाद ये लागू होगा। देन उसके बाद इन्होंने साइन किया और उसके बाद 1994 में ये लागू हो गया। और उसके बाद 1997 में इंडिया ने भी इसे रेटिफाई कर लिया, अपना लिया। एक काम की बात मैं यहां बता देता हूं कि यूएसए ने अभी तक यूएन क्लॉज को, United Nation Convention of the, of on the law of the sea, ठीक है, तो उसको अभी तक साइन नहीं किया है। किसने? यूएसए ने साइन नहीं किया है। और ये जो संधि है, ये जो बेसिकली कन्वेंशन, कन्वेंशन है, ये आर्टिफिशियल आइलैंड्स पर लागू नहीं होती है, आर्टिफिशियल आइलैंड्स पर लागू नहीं होती है। ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा जब मैं आपको सारी की सारी चीजें डिस्कस करूंगा, ठीक है। वैसे इसके अंदर जो यूएन क्लॉज है, इसके अंदर जो नियम है, वैसे 320 आर्टिकल्स हैं, 17 चैप्टर्स हैं, तो इनको तो मैं डिस्कस नहीं करा सकता सारे के सारी चीजों को, है ना। लेकिन UPSC के दृष्टिकोण से जो जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो यहां से मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो आई होप आपको पता लग गया होगा कि यूएन जो क्लॉज है वहां पर एक कॉन्सेप्ट आया 1973 में, उसके बाद 1982 में भाई ये राजी हो गए कि ठीक है ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट EEZ का कॉन्सेप्ट है, सारे देश राजी हुए। फिर ये बोला गया कि 60 देश एटलीस्ट इसको रेटिफाई करें, तो 60 देशों ने रेटिफाई करा, 60 जो, अ, सिक्सटीएथ जो कंट्री बना वो आपका गुएना बना। 1994 से ये लागू होना शुरू हो गया। 1997 में इंडिया ने एंटर किया, इंडिया ने बेसिकली इसको रेटिफाई किया, EEZ के कॉन्सेप्ट को इंडिया मानने लग गया। यूएसए ने इसको अभी तक रेटिफाई नहीं किया है और ये आर्टिफिशियल आइलैंड्स पर लागू नहीं होता है, आर्टिफिशियल आइलैंड्स पर लागू नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So, a legal foundation for all marine and maritime operation established by the United Nations Convention of on the Law of the Sea, UN clause, ठीक है, often known as the law of the sea। तो इसको किसके नाम से जाना जाता है? Law of the Sea Convention, Convention के नाम से भी जाना जाता है, और the Law of the Sea Treaty। तो ये तीन नाम है, अगर तीन नाम आपको देखने को मिले इट मींस कि आप समझ, समझ जाइएगा कि वहां EEZ की बात हो रही है, ठीक है।
The third United Nation Conference on Law of the Sea, UNCLOS third, which took place between 1973 and 1982, gave rise the convention UNCLOS and adopt sign in 1982, as I told you earlier, जैसा कि मैंने आपको बताया। And this treaty came into force in 1994, ये भी मैं बता चुका हूं। As of, uh, June 2016 तक 167 countries European Union are the and the European Union are the parties, मतलब इसके ये देश इसमें शामिल हैं, ठीक है। The United State of America is not a signatory of UNCLOS, तो ये भी मैंने आपको बता दिया था कि भाई यूएसए जो है अभी तक रेटिफाई इसने नहीं किया है, एज अ ऑब्जर्वर इसमें शामिल होता है, लॉ की रिस्पेक्ट करता है, लेकिन उसमें as a sign, uh, country, uh, USA ने उसको साइन नहीं किया, ना रेटिफाई किया है। अब समस्या क्या होती है? समस्या ये होती है कि यूएसए इसको मानता नहीं है, मानता नहीं है तो किसी के भी Exclusive Economic Zone में वो एंटर कर जाता है विदाउट परमिशन, ठीक है। तो परमिशन तो लेनी पड़ती है, किस केस में लेनी पड़ती है, किस केस में नहीं लेनी पड़ती, चलिए अब उसकी बात करते हैं, ठीक है। बड़ा ही शानदार और एकदम बिल्कुल शालीनता से समझिए टॉपिक को, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देता हूं कि ये आपका Exclusive Economic Zone का मैप है, आप इसको गौर से देख सकते हैं। तो इसमें जो पहले जो बेस लाइन है, आधार रेखा है, जो बेस लाइन जो है वो कैसे खींची जाती है। देखिए आपने टाइड का कॉन्सेप्ट सुना होगा, एक हाई टाइड आता है, एक लो टाइड आता है। तो जो लो टाइड वाटर होता है उसमें बेसिकली आपकी एक बेस लाइन खींच ली जाती है। बेस लाइन बेसिकली जैसे अगर भारत के तट की बात करें तो भारत का जो तट है वो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, तो बेस लाइन एक कंटिन्यूअस लाइन बेसिकली होती है ताकि, ताकि जो लाइन है वो टेढ़ी मेढ़ी, इसका मतलब ये नहीं कि ऐसे खींच दिया बेस लाइन। बेस लाइन अगर भारत के केस में मान लीजिए खींची तो इस टाइप से खींचेगी, एक कंटिन्यूअस लाइन होती है और लो टाइड वाटर पे ही खींची जाती है, इतना बस याद रखिए। और इसके अंदर का जो वाटर होता है, ये अंदर का जो वाटर है ये आपका कहलाता है, इसमें ये जो अंदर का वाटर है ये कहलाएगा आपका इंटरनल वाटर। क्या कहलाएगा? इंटरनल वाटर, ठीक है। सो ये जो है आपका, ये क्या है? इंटरनल वाटर है, ठीक। चलिए इसके बाद टेरिटोरियल सी आता है, ठीक है। बेस लाइन से 200 नॉटिकल, नॉटिकल माइल तक तो होता है आपका EEZ, और उसका डिमार्केशन कैसे कैसे, मतलब उसका डिफरेंशिएशन कैसे कैसे कर रखा है, बाट कैसे रखा है, चलिए उसकी बात करते हैं। सो बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल तक आपका आता है टेरिटोरियल वाटर या टेरिटोरियल सी आता है। तो यहां पे देखिए नेशनल एयर स्पेस, मतलब कि यहां पर बेसिकली जो आपके, अ, जो नेशनल एयर स्पेस है, जो आपका उड़ा, उड़ान बेसिकली भर रहा है, तो वो आपसे क्या है, पर मतलब अपना, अ, कंट्री के अंदर, मतलब सोवरिन है वो, वो वाला जो एयर स्पेस है सोवरिन है, इट मींस कि हमारा जो है, हमारी वहां पर सर्वोच्चता है, सर्वोच्चता है, वहां से कोई जहाज उड़ेगा तो कोई इशू की बात नहीं है, लेकिन बाहर के कंट्री को अलाउड नहीं है विदाउट परमिशन, ठीक है।
उसके बाद यही टेरिटोरियल जो सी है इसमें एक होता है इनोसेंट पैसेज। इनोसेंट पैसेज ये आपको बार-बार सुनने को मिलेगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है इनोसेंट पैसेज। आई होप आपने इसके बारे में सुना होगा। देखिए इनोसेंट पैसेज क्या होता है, बड़े गौर से समझिए। मान लीजिए कोई मिलिट्री शिप है या कोई शिप है, वो क्रॉस करना चाह रही है इंडिया के, मान लीजिए इंडिया है यहां से यहां तक, ठीक है, और एक बेस लाइन खींची हुई है ये वाली, और ये वाला है इंटरनल वाटर। अब यहां से कोई शिप जाना चाहता है इस टेरिटोरियल वाटर से, ठीक है, बिल्कुल जाए। पहली बात परमिशन लेके जाए। दूसरी बात, अगर कोई मिलिट्री शिप जा रहा है, इनोसेंट पैसेज मतलब कि अगर कोई मिलिट्री शिप जा रहा है तो उसके जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनको वो बंद करके जाए, ठीक है, कि बेसिकली वो ये जताए या ये बताए कि देखो हमारा यहां से सिर्फ निकलने का इरादा है, आप पर हमला करने का या आपसे लड़ने का कोई इरादा नहीं है, तो उसके जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनको वो बंद करके जाए, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। उसके बाद 12 नॉटिकल माइल, मतलब 12 नॉटिकल माइल टेरिटोरियल वाटर से लेकर अगले 12 नॉटिकल माइल तक कहलाता है कॉन्टिजियस सी जोन या कॉन्टिजियस सी, ऐसे कहलाता है, ठीक है। अगर इसको बेस लाइन से लेते हैं तो ये हो जाता है 24 नॉटिकल माइल का। बेस लाइन से अगर इसको गिने तो ये 24 नॉटिकल माइल, और आपका टेरिटोरियल वाटर से अगर इसको गिने देन वी कैन से कि भैया ये 12 नॉटिकल माइल का है। तो इसमें क्या है, इसमें लॉज लगते हैं, मतलब यहां पर, यहां पर टेरिटोरियल सी में भारत के जितने भी कानून हैं वो सारे के सारे लागू होते हैं टेरिटोरियल वाटर में, लेकिन कॉन्टिजियस वाटर में या कॉन्टिजियस जोन में केवल चार कानून लागू होते हैं, ठीक है, जैसे कस्टमरी लॉ, ठीक है, जैसे कस्टमरी लॉ, कस्टमरी लॉ, ठीक, उसके अलावा टैक्सेशन, ठीक है, इसके अलावा पोल्यूशन, जैसे कस्टमरी लॉ, ठीक है, टैक्सेशन, पोल्यूशन, इमिग्रेशन, ये चार लॉ लागू होते हैं कॉन्टिजियस जोन में। जैसे एक एग्जांपल दे सकता हूं, जैसे टैक्सेशन का एग्जांपल दे सकता हूं कि यहां का जो एयर स्पेस है, अगर ये कॉन्टिजियस जोन से मान लीजिए एंटर करके निकल रहा है तो इट मींस उसको टैक्स देना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। यहां से कोई शिप जा रही है तो वो निकलने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा, उस पर कस्टम ड्यूटी हम लगा सकते हैं। और इमिग्रेशन और जो पॉल्यूशन है उसका भी बेसिकली ध्यान रखा जाता है। तो आई होप आप ये समझ गए होंगे कि कॉन्टिजियस जोन में भारत के जितने भी कानून है वो लागू नहीं होकर केवल चार चीजें यहाँ पर अभी लागू होती हैं, that is customary law, इमिग्रेशन, पॉल्यूशन एंड आपका टैक्सेशन। तो कोई भी नेशनल एयर स्पेस से, मान लीजिए ये जो एयर स्पेस से यहाँ से कोई निकल गया तो इट मींस कि वो हमें टैक्स देगा, ठीक है, कोई शिप निकलेगी वो हमें टैक्स देगी। यस, उसके बाद, उसके बाद 12 नॉटिकल माइल से आगे वाला जो वाटर, आगे वाला जो है वो है आपका Exclusive Economic Zone। अगर इसको बेस लाइन से लिया जाए तो ये होता है 200 नॉटिकल माइल्स का। कितना होता है? 200 नॉटिकल माइल्स का, 200 नॉटिकल माइल्स का होता है। इट मींस, इट मींस कि भैया Exclusive Economic Zone में अगेन कोई भी जो शिप है, कोई भी शिप है वो जा सकती है, है ना, उसमें कोई आपको टैक्स वैक्स नहीं देना है, ठीक, कोई भी शिप जा सकती है। लेकिन कोई मिलिट्री शिप, कोई भी एक्सरसाइज, मिलिट्री एक्सरसाइज वो, वो जाएगी लेकिन परमिशन। अब यही यूएसए का और उसका क्या हो गया था, इंडिया का बेसिकली लड़ाई हो गई थी। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी जो मिलिट्री शिप है वहां से निकाली विदाउट परमिशन, ठीक है, क्योंकि यूएसए बोलता है कि भाई, यूएसए बोलता है कि जितने भी समुद्र हैं या सी है वो फ्री है, ठीक है, इसलिए उन्होंने एक ऑपरेशन भी चलाया था और उस ऑपरेशन का बेसिकली उन्होंने नाम रखा था, जो आपका बेसिकली क्या नाम रखा था उसका, freedom of navigation, freedom of navigation नाम का एक ऑपरेशन चलाया था, जिसमें उन्होंने क्या करा कि हमारे जो Exclusive Economic Zone है लक्षद्वीप के पास, उसमें वो एंटर कर गए विदाउट परमिशन मिलिट्री शिप को लेकर। सो मिलिट्री शिप के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। आई होप यहां तक समझ गए होंगे आप। अब Exclusive Economic Zone में economy से रिलेटेड चीजें, मान लीजिए कोई रिसोर्सेज मिल गया, कोई आपको, अ, मिनरल मिल गया, कोई आपको भाई गैसेस मिल गई, आपको क्या पेट्रोलियम मिल गया, तो आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं यहां से। ये पूरा का पूरा राइट उस कंट्री का रहता है जिसका वो Exclusive Economic Zone है, जिसका वो Exclusive Economic Zone है उस वाली कंट्री का बेसिकली क्या रहता है, वहां पर राइट रहता है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। अब लेकिन ये राइट तो रहता है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका हाई सी। हाई सी मतलब सभी कंट्रीज के लिए बेसिकली अवेलेबल रहता है। तो 200 नॉटिकल माइल के बाद जितना भी जो स्पेस है उसके बाद आप हाई सी कहलाता है, वहां कोई भी कंट्री जाए, कोई भी रिसोर्सेज ढूंढे और उसको बेसिकली क्या करे, अपना ले। तो लेकिन, लेकिन जब ये एक्सट्रैक्ट करेंगे तो उनको एक परमिशन लेनी पड़ेगी एक बॉडी से, दैट इज आपका international sea bed authority. International sea bed authority से परमिशन लेने, लेनी पड़ेगी। और ये इंटरनेशनल जो सी बेड अथॉरिटी है, जो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी है वो रेगुलेट करती है डीप सी माइनिंग को और मरीन, मरीन इन्वायरमेंट को। किसको रेगुलेट करती है? डीप सी माइनिंग को और मरीन इन्वायरमेंट को क्या करती है, ये रेगुलेट करती है, ठीक है। मरीन इन्वायरमेंट को रेगुलेट करती है और डीप सी माइनिंग को रेगुलेट करती है कि भैया अगर इससे कोई वहां की जो स्पीसीज है उनको नुकसान ना हो, पोल्यूशन ज्यादा ना हो जाए। और ये इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी 1994 में बेसिकली इसको बनाया गया था और इसका हेडक्वार्टर है जमैका में, ठीक है। I hope आपको अब ये सारी की सारी ओवरऑल चीजें समझ में आ गई होंगी। Then high सी सभी के लिए ओपन है, कि आप आइए, ठीक है, आप आइए और यहाँ पर बेसिकली रिसर्च वगैरह करें, उनको पेट्रोलियम मिला, कोई इशू नहीं है, वो बेसिकली आईएसए में जाके परमिशन ले सकते हैं, ठीक। तो I hope समझ में आ गया होगा। इंटरनल वाटर बेस लाइन से पहले पहले का, बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल टेरिटोरियल वाटर, वहां सारे के सारे लॉ अप्लाई होते हैं किसके, देश के, और वहां पर परमिशन लेनी पड़ती है, एयर स्पेस से भी जाना है या फिर उससे भी जाना है। इनोसेंट पैसेज क्या होता है कि कोई भी मिलिट्री शिप वहां से जा रही है, बिल्कुल जाइए, कोई समस्या नहीं है, लेकिन मिलिट्री अपने जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, मिलिट्री इक्विपमेंट्स, उनको बंद कीजिए और उनको विश्वास दिलाना पड़ता है कि हम आपसे लड़ना नहीं चाहते हैं। Then उसके बाद आपका आता है कॉन्टिजियस जोन, जिसमें 12 नॉटिकल माइल अगेन होता है, एंड 12 नॉटिकल माइल में क्या होता है कि चार ही law, customary, immigration, pollution and taxation, ये लॉ अप्लाई होते हैं। It means कि यहां से कोई शिप गुजरेगी और इस वाले से कोई एयर स्पेस या कोई एयर, अ, जो प्लेन है वो गुजरेगा, तो it means उसको टैक्स देना पड़ेगा। उसके बाद से अगले जो है एरिया, जो मतलब मान लीजिए, अ, ये कितना होगा 24, और 200 में से 24 आप घटा दीजिए, ठीक है, तो यहाँ कितना हो गया 176 नॉटिकल माइल। यहां से अगर लगाएंगे तो और कितना हो गया 176 नॉटिकल माइल, ठीक है। तो ये आपका Exclusive Economic Zone हो जाएगा। और अगर इसको बेस लाइन से लगाते हैं तो ये टोटल कितना होता है 200 नॉटिकल माइल होता है। इट इज अराउंड 370 किलोमीटर के अराउंड होता है, ठीक है। और एक नॉटिकल माइल में अगर आपसे कोई पूछे तो बता दीजिएगा 1.85 किलोमीटर होता है एक नॉटिकल माइल में, ठीक। ये सारी चीजें होती हैं। चलिए एक कॉन्सेप्ट और बताते हैं आपको। तो ये है इंटरनल वाटर, आप देख लीजिएगा, सेम डायग्राम है, ठीक, आपके लिए एक और डायग्राम। अब एक होता जैसे इंडिया है, ठीक है, अब इंडिया के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। एक कॉन्सेप्ट पहले आपको मैं बता देता हूं आर्के पेलेजिक वाटर का, आर्के पेलेजिक वाटर का। तो जो यूएन क्लॉज है उसके चैप्टर 4 में, ठीक है, पार्ट 4 में आर्के पेलेजिक वाटर की प्रॉपर डेफिनेशन दी हुई है। जैसे बहुत सारे आइलैंड्स हैं एक साथ, बहुत सारे आइलैंड्स हैं मान लीजिए, अब इसको 200 नॉटिकल मान लेंगे तो ये कहेगा ये तो भाई मेरा ही हो गया, ये तो आइलैंड ही मेरा हो गया, ये आइलैंड ही मेरा हो गया, तो ये आइलैंड ही मेरा हो गया, तो इसका 200 नॉटिकल माइल कैसे तय होगा? इसका 200 नॉटिकल माइल तय करने के लिए आर्के पेलेजिक जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली बताया गया। तो इसमें क्या करते हैं कि पहले एक डॉटेड डॉट लाइन खींच लेते हैं, डॉट लाइन खींच लेते हैं और इस डॉट लाइन से फिर वो 12 नॉटिकल माइल, फिर 12 नॉटिकल माइल और फिर जो यहां से यहां तक है टोटल EEZ, ठीक है, और इसको कहते हैं आपका इंटरनल वाटर, ठीक है, इसको कहते हैं आपका इंटरनल वाटर, ठीक। जैसे यहां पे दिखा दिखाया हुआ है कि देखिए ओवरऑल यहां पे क्या करा, पहले एक डॉट खींच लिया कि इतने सारे आइलैंड्स हैं, तो एक डॉट खींच लिया, डॉट लाइन ले दिखाई, उसके बाद इसका Exclusive Economic Zone डिसाइड किया, ठीक है। और ये जो वाटर है इसको कहा गया आर्किपेलाजिक वाटर, ना कि इंटरनल वाटर भी कह सकते हैं और इसको कह सकते हैं आर्किपेलाजिक वाटर। ये बेसिकली आइलैंड्स के केस में सक्सेसफुल रहता है। आइलैंड्स के केस में सारे जो लॉ है वो उसी हिसाब से एप्लीकेबल होते हैं, लेकिन ये बेसिकली आइलैंड्स के केस में इसको संज्ञान में लिया जाता है, ठीक। I hope आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं हम इंडिया की। तो इंडिया के पास अच्छी बात क्या है कि इंडिया के पास देखिए इधर अंडमान निकोबार है, तो उसका एक्सक्लूसिव जोन बहुत अच्छा है कि भाई हमें इतनी सारी चीजें मिल गई तो कल को यहाँ पे जो है रिसोर्सेज हमें मिल जाए, है ना, कल को हमें रिसोर्सेज हमें यहाँ पे पेट्रोलियम गैस कुछ भी मिल जाए तो हमारा होगा, हम उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं क्योंकि हमारे राइट्स हैं वहां पर, ठीक है। इधर हमें देखिए हमारा जो Exclusive Economic Zone है, देखिए यहां से लेकर यहां थोड़ा क्यों बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है, क्या रीजन हो सकता है उसके पीछे, तो सब बता देंगे सर। यहाँ पर ना हमारा ना लक्षद्वीप आइलैंड है, उसकी वजह से अब यहाँ से अगर हम 200 नॉटिकल माइल लगाएंगे तो इसलिए जो है एक सर्टेन पॉइंट पर ना होकर हमारा जो Exclusive Economic Zone है वो अनसर्टेन, मतलब it means की टेढ़ा मेढ़ा थोड़ा है क्योंकि हमारे यहाँ पर एक आइलैंड है। अच्छा, अब चाइना क्या है, चाइना बिल्कुल ही बावला आदमी है, है ना, ये बावला देश है बिल्कुल। वो अगर मैंने क्या कहा, आर्टिफिशियल आइलैंड पर जो है एप्लीकेबल नहीं है EEZ, वरना जैसे यूएसए है, यूएसए क्या करता, यहां एक आर्टिफिशियल आइलैंड बना देता, बोलता कि देखो 200 नॉटिकल माइल हमारा। यहां चाइना बनाता, बोलता देखो 200 नॉटिकल माइल हमारा, ठीक है। तो इसलिए जो EEZ है वो आर्टिफिशियल जो आइलैंड है उस पर एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। अब देखिए दो कंट्रीज के बीच कैसे डिसाइड होगा कि भाई आपका Exclusive Economic Zone किस कैसा है, कितना है। तो इधर से इंडिया नापना शुरू करेगा और इधर से श्रीलंका नापना शुरू करेगा, और मिड में जो लाइन होगी वही वही उन दोनों का, उनका जो पीछे का जो वाटर है वो उससे, जैसे इंडिया का अगर मिड वे ये है तो इससे पीछे पीछे Exclusive Economic Zone और इससे पीछे पीछे ये Exclusive Economic Zone श्रीलंका का। तो बहुत सारे पूछते हैं कि श्रीलंका का मैप क्यों साथ में आता है, तो वो Exclusive Economic Zone उसकी वजह है, ठीक है। यहाँ पर अंडमान निकोबार है तो भैया हमारा एक्सक्लूसिव जोन Economic Zone इतना है, और इसका इंपॉर्टेंस तो आप समझ ही रहे हो, Exclusive Economic Zone का इंपॉर्टेंस क्या होगा, यही इंपॉर्टेंस होगा। देखिए यहाँ पर हमें बेसिकली रिसोर्सेज मिल सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर है कि अगर आप देखेंगे महाराष्ट्र से या मुंबई से 170 किलोमीटर के अराउंड यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है पेट्रोलियम निकाला जाता है, उसका नाम है बॉम्बे हाई, तो वो कहाँ है? वो हमारे Exclusive Economic Zone में ही तो है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, आर के पेलेजिक वाटर का बात सुन गया। अब कुछ डिस्प्यूट की बात करते हैं। डिस्प्यूट क्या है? डिस्प्यूट है ये नाइन डैश लाइन, ये है आपका साउथ चाइना सी, और साउथ चाइना सी में जैसे आपका ये दिख रहा है आपको Paracel island, Spratly island, Scarborough island, ये डिफरेंट डिफरेंट आइलैंड्स हैं। तो यूएन क्लॉज के अकॉर्डिंग इनका जो है चाइना का, वियतनाम का, इन सब का इन्होंने Exclusive Economic Zone बांटा हुआ है। लेकिन ये जो आइलैंड्स हैं ये नो मैंस आइलैंड्स हैं। अब चाइना ने इस पर क्या करा, बेसिकली मान लीजिए कब्जा करा, ठीक है। अब इन्होंने बोला, इनको कोई मैप मिला होगा पिछले 100-200 साल 500 साल पुराना कोई मैप इनको मिल गया, और इन्होंने अब कहना शुरू कर दिया कि देखिए ये अगर हमारे आइलैंड है तो यहां से पूरा नाइन डैश लाइन अगर हमारा है तो यहां से हमें Exclusive Economic Zone चाहिए, ठीक है। तो ये बौखला गया है, ठीक है, कि भाई यहां से हमें Exclusive Economic Zone चाहिए, तो ये ये जो आइलैंड्स हैं ये डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के, जैसे फिलीपींस हो गया, उधर से जापान हो गया, है ना, इधर से वियतनाम हो गया, उसके Exclusive Economic Zone पर हमेशा विवाद चलता रहता है। एक और विवाद है इंडिया और पाकिस्तान का। इंडिया पाकिस्तान का विवाद देखिए आपने बेसिकली पीओके और उसका जो लैंड बाउंड्री डिस्प्यूट चल रहा है वो तो सुना ही होगा, लेकिन एक और विवाद है दैट इज आपका सरक्रीक विवाद। तो सरक्रीक भाई ये गुजरात में है, तो जहां तक ग्रीन लाइन है यहां तक तो पाकिस्तान बोलता है कि ये जो हिस्सा है ये हमारा है, और यहां तक ये जो लाइन है इसमें बोलता है इंडिया बोलता है कि देखो ये वाला जो हिस्सा है यहां तक हमारा है। कॉन्सेप्ट मतलब ऐसा हो क्यों रहा है? बेसिकली सबसे बड़ी जो लड़ाई है दैट इज रिसोर्सेज की जो लड़ाई है, संसाधन की लड़ाई है। तो जैसे अगर हम इसकी बात करें साउथ चाइना सी की, तो यहाँ पर बहुत ज्यादा मछली है, ट्रेड यहाँ से जब बहुत ज्यादा होता है, यहाँ पर गैसेस और उसके पेट्रोलियम के अकूत भंडार हैं, ठीक है, तो ये एक डिस्प्यूट होता है, ठीक। उसके अलावा उसके अलावा उसके अलावा जैसे आर्टिक ओशन है जो आपका, ठीक है, उसमें भी डिस्प्यूट चल रहा है, क्योंकि धीरे धीरे ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो वहां की बर्फ है वो पिघल रही है। अब वहां से अगर वो पिघल रही है तो इट मीन्स कि एरिया क्या हो रहा है, खुल रहा है। अब एरिया खुल रहा है तो रशिया अपना Exclusive Economic Zone बोल रहा है कि यहाँ तक है, कनाडा अपना बोल रहा है, ग्रीनलैंड अपना बोल रहा है, तो वो भी एक डिस्प्यूट वहां पर बना हुआ है। तो अगर आपको एक डिस्प्यूट का बेसिकली लिस्ट देखना है तो आप गूगल कर सकते हैं, तो बहुत सारे डिस्प्यूट आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको ये कॉन्सेप्ट समझाना जरूरी था। अब आप डिस्प्यूट भी आसानी से समझ में आ जाएंगे। सो ये प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया था प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था Exclusive Economic Zone पर, ठीक है। तो आई होप आप इसको सॉल्व कर लोगे। और मैं पहले ही बता देता हूं कि ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन क्या है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। With reference to the United Nation Convention on the Law of the Sea, it mean UNCLOS, consider the following statement. A coastal state has the right to establish of its territorial sea up to a limit not exceed 12 nautical mile measured from baseline determined in accordance with the convention. Ship of all state, whether coastal or landlocked, enjoy the right to innocent passage through the territorial sea. ठीक है, तो ये सारी चीजें मैं Exclusive Economic Zone के कॉन्सेप्ट में समझा चुका हूं और this is your third statement. आप इसको अच्छे से देख सकते हैं, एक सेकंड में जरा साइड में हट जाता हूं, ठीक है, ठीक है। अब इसके ऑप्शन है आपके ए में 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, 1 2 3। So I hope you like the video, ठीक। और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में क्या इसका उत्तर होगा Exclusive Economic Zone का जो प्रीवियस ईयर में UPSC ने क्वेश्चन पूछा है 2022 में, इसका क्या आंसर होगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। मिलेंगे हम किसी नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, और आप टॉपिक सजेस्ट भी कर सकते हो कि आपको कौन से टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो चाहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you so much guys.